दोस्तों स्वागत आपका एक आजाद concept यूट्यूब चैनल पर आज हम इस्तानी सुसासन की बात करेंगे जिसमें पंचाइती राज और नगरपाल कार की बात करेंगे एक ही वीडियो में इतियास से कैसे शुरुआत हुई और कैसे इस्तापना हुई सारी बात करेंगे इसी वीडियो में शुरू बात करते हैं इस्तानी सुसासन की जानकारी मौरे सामराज और चोल प्रसासन में जानकारी मिलती है दौनों में मौरे सामराज और चोल प्रसासन में जानकारी मिलती है 1864 में बारत सरकार के एक प्रिस्ता द्वारा इस्तानी सुसासन कि मानेता प्रदान की आती है 1873 इस्वी में लाड मेयों ने पंचायत को कारयात्मक वित्ति स्वाहतता प्रदान की 1882 में रिपन द्वारा इस्तानी सुसासन के लिए एक प्रिस्ता पारित किया गया इसमें देश में उपखंड अत्वा तालोका बोर्ड तता जिला बोर्ड इस्तापित करने का सुजाब दिया इस प्रिस्ताव को पंचायत क्या मैगना काटक आजाता है इसलिए लौर्ड रपन को इस्तानी सुसासन का जनक का जाता है 1907 इस्वी में राजकी बिकेंदरी करन आयोग का गटन किया गया इसे साही आयोग के नाम से जाना जाता है इसने स्तानी स्वायत सासी संस्ताओं की इस्तित की जांच करनने के लिए कार गया है ठीक है, 1907 में राज्की बेकंदीर करान आयोक का गड़न होता है, जिसे साही आयोक के नाम से जाना जाता है, इसने क्या किया, इस्थानी स्वाइत सासित संस्ताओं की जांच करने का कारी किया, 1919 में चेम्सफोर सुदार में दुए सासन में इस्तानी सुसासन को हंस्तांतरित विषय में रखा गया जिसमें 22 अरह अपने प्रतिनिदियों द्वारा कारी करवाता था 1935 के भारत सासन अधियम में इस्तानी सुसासन को फूर्टिया राजिका विषय बना दिया गया शुतंता के बाद गांदी ने ग्राम सोराज की अबदाणा को साकर करने के लिए पंचायती राज पर बल दिया ठीक है बोल लिग गया है गलत है लेकिन पंचायती राज पर बल दिया गांदी जी की अब्दाना को साकर करने के लिए केंद्र में पंचाइती राज और सामदाएक विकास मंत्राले की स्ताबना की गई बिकास मंत्राले की स्ताबना की आती है 2 अक्टूबर 1952 को जवाला नेरु ने सामदाइक विकास कारिक्रम की इस्ताबन की और पंचाईती राज विवस्ता के सम्मन्द में सुधार करने के लिए सम्कियों का गठन करने का कार किया पहली सम्मती बलवंतराय मेहता सम्मती 1957 गठन होता है इसने कई स्पारिसेक की जैसे इसने स्थ्रिय पंचाइती राज विवस्ता की स्तापन पर बल दिया इसने ग्राम स्थ्र पर ग्राम पंचाइत ठीक है एक तो ग्राम इस्तर पर ग्राम पंचायद होगी प्रकंड इस्तर पर पंचायद समती होगी जिला इस्तर पर जिला परसद होगी तरह इस तरहीं पंचायद राज विस्ता के गटन की इसने बात की इसके लिए उन्होंने लोक तांत्रे बिकेंदी करना की सुगात की इनकी सिपारसों को स्विकार कर लिया गया सरप्रितम आनद प्रदेश में प्रयोक के लिए पाइलेट प्रोजर के लिए शुरुआत देखने के लिए कि पंचाइच राज ब्यासता है सही चलेगी या नहीं उसके लिए प्रार्म किया जाता है इसको देखते हुए इसकी सफलता को देखते हुए दो अक्टूबर 1969 में जवाला नेरुद्वारा राजस्तान के नागर जिले में पंचाइच राज ब्यासता की आपचारिक शुरुआत की और पहला राज बना राजस्तान ठीके दो अक्टूबर कोई क्यों की गई क्योंकि गांधी की अफदान आती गांधी का जनम दो अक्टूबर को उगा था इसलिए दो अक्टूबर को पंचाइच राज ब्यासता की शुरुआत होती है पहला राज राजस्तान ठा और दूसरा राज आनप देश बना जिसने 1969 में ही पंचाइच राज ब्यासता को अपनाया द इस्ताबना पर बल दिया या सिपारिस की तो याद रखन इनकों नामों को देखना है बलवंत राय महता इसमें तीन सब्दें बलवंत राय महता तो तीन सब्दें तो त्रेस्तरी पंचाइती राजवस्ता हो गई और नीचे बाले को देखते है असोग महता समती 1970 में घटन होता इसने दो इस्तरी डांचे की सिपारिस की ठीक है दो इस्तरी इसके ओभी दो सब्दों से याद रखना है असोग और महता दो सब्द आ रहे हैं तो इसने दो इस्तरी डांचे की सिपारिस की ठीक है बलवंत राय महता ने त्रेस्तरी और असोग महता ने दो इस्तरी जि ग्राम पंचायद समती को समद कर देना चाहिए सरकार ने इनकी सिपारिसों को अस्विकार कर लिया ठीक है पीचाबच्रक क्या राव समलती ठीक है, इसमें भी तो छार सब्द मिल आ है और इस ने चार इसतरी की है पी पी के राव ठीक है चार सब्द मिलना है तो चतुरत इसी है चार इस्तरी पंचायद ऐसे ही रखना यहीं पूचा जाएगा कि किसने त्रेस्तरी यह चार इस्तरी पंचायदी वस्ता की सबारिश की तो इनके नामों को देखके ही रखना है तुम्हें और इसमें पूचा जाएगा कि किसने नहीं की तो वो भी आप देखना राज इस्तर पर राज विकास परसद जिला इस्तर पर जिला परसद मंडल इस्तर पर मंडल पंचायद ग्राम इस्तर पर ग्राम सभा ठीक है इन्होंने सरवादिक मेह तो जिला परसद को दिया ठीक है सरवादिक मेह तो जिला परसद को दिया है पंचाईट की नियमत चुनाव कराने के साथ ऐसी इसटी में और मैलाओउं के लिए आर्थक्र्ण किसे GDP ते हेती गे मूत पंचाईथ पड़ सिह था निर्दार्ड किये गए थैं तें उनके एक यह तिहाई जो सीटें थे जो स्तान थे वह ईक मां पर्च्समंगाल राजश में देखनों को मिलती है बारत किर दियोंग सुपारिश को भी अमाहनदा नीकर दिया गया आगे देखते हैं डॉक्टर एलेम सिंगवी 1986 इनों ने इस्तानी सुसासन को सम्मेदानिक मानेता प्रदान करने की सिपारिश की पंचायतों का चुनाव गेर दली आदार पर एवो नियमित रूप से कराने की सिपारिश की पंचायतों को आर्थिक रूप से आर्थ निर्वर बनाने के लिए वित्ति संसादन उपवंद कराने की सिपारिश की डॉक्टर एलेम सिंगवी ने 1986 में ठीक है यह सम्मेदानिक मानेता प्रदान करने की सिपारिश कर रहे हैं और पी-के थूगण सम्ति आ रही है उनीस अठाजी में पी-के थूगण सम्ति इनौंने पंचायतों को संमीदानिक दरजा देने का सुझाब दिया है ठीक है ग्यारमी अन्सूची दोड़ी गई और भाग नौ को पुने इस्तापित किया गया यह संसोधन 24 अपरेल 1993 को लाग हुआ और 24 अपरेल को पंचाहिती राजदवस मनाए जाता है ठीक है चत्रमा समयदान संसोधन पंचाहिती राजदवस मनाए जाता है अक्याधी विवस्ता पंचाहिती राजदवस्ता इसके गटन जो 243 अनुशेद यह उसमें इसके विवरण दिया गया और 25 जो 29 जो विशह है उसमें 29 विशा है याद रखना कुछन पूचे जाते हैं कि पंचैद जो गयारे अनुशूची घारेम-अनुशूची उसमें कितने विशह दिए गए 29 विशह दिए गए जिसके उन्यक्ति राजपाल करता है और इसके कारेकाल 5 वर्स होता है ठीक है राजचनवायो का कारेकाल 5 वर्स होता है और चुनाव लड़ने की नीनतम आए 21 वर्स हो रही है और बोट डालने की आए 18 वर्स होती है 243 ए में ग्राम सभा का गटन किया गया गया ग्राम सभा क्या होती है ग्राम सभा किसी ग्राम की निर्वाचक नामावली में दर्ज नामों बाले व्यक्तियों को सामुहिक रूप से ग्राम सभा का जाता है ठीक है ग्राम सभा किसे का जाता है जो नामावली होती है नामंकन ठी सवां मुझनन टाले को अनुछख विशक्ता लिखत यह बोटा होगए जो सवा बनाता है उसके घ्राम सवाकाय संसताहाइट ठीक है जो क्रांव सभा कि कारे होते है वो घ्राम नैकन करती है और घ्राम सभा ग्राम पंचायाइत के कारे को निरिच्छन तव्याइंकन क Täаемся 243B में पंचायतों का गटन और सर्रचना का बिरून दिया गया है कि कैसे गटन होगा और कैसी सर्रचना होगी तो सर्रचना इसकी त्रे इस्तरी होगी ठीक है बार्द में त्रे इस्तरी विवस्ता को अपना गया है तो इस्तिरी व्यवस्ता को अपनाए गया है 243D पंचायतों में आरच्ण SC ST और महिलाओं के लिए इस्तानों में आरच्ण की व्यवस्ता करता है 243D याद रखना 243D पंचायतों के बारें बात करता है और 243A ग्राट सबस्टा का घटन है और D में क्या है आ रच्ण है कुल सीटों में जो एक क्याई भाग है जो ऩो सीटे पाइल की गई और उन्मसें एक क्यात यूशित है हे 223i राज बित्यायों को गडण किया ठीक है 243 I में निर्वाचन के बारे के राचने और आयो कि हर पांच में राचपाल के द्वार्था इसकी निग्ति की आगए कुछ पॉइंट हमों देखते हैं जेlessness में कंक्ता था सबीक कि नहीं है कि फिर सmm holiday light परसद का एकटन किया गया है ठीक है एक इस्तरी यह जंजाती परसद है और एक इस्तरी ग्राम पंचेद राज्यों में केरल मणीपूर शिक्य में देखने को मिलती है एक इस्तरी जैसे कहीं त्रे इस्तरी है दो इस्तरी हो गई ठीक है तो एक इस्तरी केरल मणीपूर और शि आधिर राज्यों मेंगें को मिलती है। एक इस्तरी बीवस्ते में केरल मणीपूर पुर इस्तरी elles यूपी बेहार, महाराश्ट, पंजाब, गुजरात, आद jouer में हैं और दो इस्तरिय असम उडिशा मद्य प्रदेश कन्नाट घर्याना और चत्रत इस्तरिय पच्छे मंगाल में अब नगरपालगा में देखते हैं नगरपालगा के बारे में चौत्तरमा समिदान संसुदन 1992 में लाए जाता है और यह लागू एक जून 1993 में लागू होता है इसके द्वारा भाग नौक का जोड़ा जाता है और बारेवी अनुसूची जोड़ी जाती है बारेवी अनुसूची में अठारव इसे हैं ठीक है नगरपालगा के अठारव इ इसे में आरच्च्छ की विष्टा किया हीए मैलाओं के लिए एक त्याई जो इस्तान है उसमें मैलाओं को आरच्छ इस्तान दिया गया है पहला नगर निगम 1687 में मदराज बनाता और 1793 में तरानवे में कॉलकाथ और मुंबई को नगर निगम बनाए जाता है ठीक है हमने पंचाईथी राजवश्था को डेटेल से जाना और सम्विटियों को याद रखना है जैसे मैंने नामों को बताए उन नामों को याद रखना है कि 3 2 और 4 यह याद रखना चार इस्तर पर चार नाम हैं, दो इस्तर पर दो हैं, तीन इस्तर पर तीन है, ऐसे नामों को याद रख लेना है, ठीक है, और डेट याद रखना बस, ठीक है, यही बहुत है, धन्यवाद,